हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। रेलवे नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया है, जिसमें post graduate teacher, trained graduate teacher और प्राइमरी टीचर्स की vacancy है। परीक्षा नहीं है, केवल इंटरव्यू के माध्यम से सिलेक्शन रहेगा। किस जगह आपको जाना है, date, टाइम, नोटिफिकेशन में सारी चीज़ें मेंशन की हुई हैं। सैलरी भी जो है पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी की अलग-अलग है। तो चलिए नोटिफिकेशन को देख लेते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट देख लेंगे। यदि आपका सब्जेक्ट है तो अंत तक वीडियो के बने रहें, कैसे अप्लाई करना है वो सारी चीज़ें समझेंगे। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर पीजीटी में political science, English, mathematics, chemistry और इकोनॉमिक सब्जेक्ट की vacancy है। ट्रेंड ग्रेजुएट के अंतर्गत जो है प्योर साइंस और सोशल साइंस सब्जेक्ट की vacancy है और पीआरटी में एक vacancy है। ठीक है, सैलरी की यदि हम बात करें तो सैलरी भी जो है बिल्कुल बताई गई है। पीजीटी की सैलरी जो है इसमें सभी सब्जेक्ट यानी जो भी सब्जेक्ट दिए गए हैं 27,500 per month, TGT में 26,250 per month, primary railway teacher 21,250 per month, यानी केवीएस की जो सैलरी रहती है तो वही सैलरी यहाँ पर पोस्ट वाइज दी गई है। एज लिमिट जो है 18 टू 65 ईयर तक के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकते हैं। केवल इंटरव्यू है, परीक्षा नहीं है। इंटरव्यू जो है किस जगह पर रहेगा तो यहाँ पर date, time and venue of interview right side में आप देखेंगे 12 जुलाई 2024 को रहेगा। रिपोर्टिंग टाइम है 8:30 बजे। जगह कहाँ है तो नियर दुर्गा मंदिर गोले बाजार, ये वेस्ट बंगाल की vacancy है। इंटरव्यू का टाइम जो है वो 10 बजे है, 8 बजे आपको पहुंच जाना है। क्वालिफिकेशन जो है इसमें पीजीटी के लिए आपके पास मास्टर डिग्री आपके सब्जेक्ट में होनी चाहिए, बीएड होना चाहिए। Hindi medium, English medium candidate इसमें दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद जो है ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स में बहुत सारे ऑप्शन हैं, बीएड वाले, BTC वाले, डीएलएड वाले, बीएलएड वाले बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, सभी ऑप्शन हैं। क्योंकि टीजीटी में जो है हमेशा बीएड वाले ही अप्लाई कर सकते थे, बट इसमें बीएड, एमएड, BTC, डीएलएड सभी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन आपका टेट paper 2 क्वालिफाई होना ज़रूरी है। आपके राज्य का टेट हो सकता है, सी टेट हो सकता है। ठीक है, प्राइमरी टीचर्स के लिए जो है ट्वेल्थ 50% मार्क्स के साथ में, और आपके पास कोई डिप्लोमा होना चाहिए प्राइमरी लेवल का, 2 साल का।
प्राइमरी टीचर्स में ग्रेजुएशन के साथ में अगर आपने बीएड भी किया है, बीएड एमएड वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यानी पीआरटी और टीजीटी में सभी जो भी डिप्लोमा डिग्री वाले हैं सभी अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। पीआरटी में बस आपका टेट paper वन क्वालिफाई होना चाहिए और टीजीटी के अंतर्गत आपका टेट paper टू क्वालिफाई होना ज़रूरी रहेगा। टर्म एंड कंडीशन में जो है इम्पॉर्टेंट बात क्या है, ये vacancy जो है कॉन्ट्रैक्ट बेस पर है। इसमें जो है जो पार्ट टाइम टीचर्स रहेंगे, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है part time teachers will have no claim और right for appointment on regular basis and will not form part of the cadre of railway teachers. तो ये कॉन्ट्रैक्ट बेस पर vacancy जारी की गई है। एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में जो है date of birth proof, community certificate यानी आपका कास्ट का सर्टिफिकेट हो सकता है, बर्थ प्रूफ के लिए टेंथ का सर्टिफिकेट, आपके जितने भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट हैं, यदि अनुभव है, अनुभव मांगा नहीं गया है लेकिन यदि आपके पास है तो बिल्कुल लगाना है आपको। आइडेंटिटी प्रूफ के लिए आपका Aadhaar card, PAN card, passport, voter ID, driving licence, ठीक है, कुछ भी आप जो है इसमें लगा देंगे। ये ऑफिशियल वेबसाइट के लिंक हैं तीनों। बाकी आप लोगों को हर वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलता ही है। लिंक आप लोगों को इसलिए शेयर किया जाता है ताकि ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिफिकेशन को बिल्कुल अच्छे से चेक करें, बिना मिस्टेक के आप लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो vacancy जो है दक्षिण पूर्व रेलवे खड़गपुर वेस्ट बंगाल से ये vacancy है। स्टार्टिंग date जो है 21 जून से जो है वो आवेदन स्टार्ट हो जो, हो चुके हैं और क्लोजिंग date जो है वो 11 जुलाई, ठीक है, 11 जुलाई है क्योंकि 12 को तो आपका इंटरव्यू ही है। तो आप लोगों को अप्लाई कर देना है। अप्लाई करने के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है। ऑफिशियल वेबसाइट पर जैसे ही आएंगे आप तो इसमें जो है आप लोगों को notification engagement of part time school teacher on contractual basis in S E R L Y mixed higher secondary school Santragachi, ठीक है, वेस्ट बंगाल में है ये। एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो डाउनलोड कर लेंगे। नोटिफिकेशन सबसे ऊपर है, डाउनलोड यदि आप करना चाहते हैं, पूरा देखना पढ़ना चाहते हैं तो इसको क्लिक करना है। एप्लीकेशन फॉर्म के लिए आपको सेकंड नंबर वाले पे आपको क्लिक करना होगा, ठीक है। बाकी पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों को दे ही दी है और ये जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर ही आपको सारी चीज़ें नज़र आएंगी। क्लोजिंग date जो है वो 11 जुलाई है।